इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर आप iphone के control center या फिर इसे notification bar भी कहते हैं। अगर इस तरीके से इसे नीचे लाते हैं तो यहाँ पर आप मेरे फ़ोन में देख सकते हैं calculator का आइकन है। इसे मैं ओपन कर देता हूँ तो calculator डायरेक्ट ओपन हो जाता है। तो अगर आपके फ़ोन में भी ये यहाँ पर ये अवेलेबल है या आप इसे रिमूव करना चाहते हैं, अगर अवेलेबल नहीं है तो ऐड करना चाहते हैं, तो रिमूव और ऐड कैसे करें, चलिए यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सेटिंग्स के ऑप्शन पर आ जाएं अपने फ़ोन में। इसके बाद नीचे की तरफ आप आ जाएं। यहाँ पर आप देख पाएंगे जनरल के नीचे control center, क्लिक करके ओपन कर लें। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप देख पाएंगे मेरे फ़ोन में calculator ऐड है, ठीक है। यहाँ से मैं अब जैसे ही रिमूव कर देता हूँ तो यहाँ से ये हट गया है। अब कहाँ जाता है हट के, ये नीचे वाले लिस्ट में चले जाता है। आप calculator के अलावा कुछ और भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो, quick note, text size, timer, कुछ भी कर सकते हो, बट हमें calculator ही ऐड करना है। तो प्लस मैंने कर दिया, ये वापस यहाँ पर आ गया है और यहाँ पर भी ये ऐड हो गया है। इस तरीके से आप calculator ऐड कर सकते हैं अपने notification center में। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।